Hello and welcome to Jupiter education hub. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ONGC ने जो बम्पर वैकेंसी निकाली है 4000 के ऊपर, जी हाँ करीब 4000 के ऊपर जो ONGC ने एक बम्पर वैकेंसी निकाली है, आज ही इसका नोटिफिकेशन आया है। तो इस वैकेंसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में उस वैकेंसी के बारे में सारी जानकारी देने वाला हूँ कि आप किस प्रकार इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करें, आपके पास क्या-क्या क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए, आपका किस प्रकार सिलेक्शन होगा, ये सारी की सारी बातें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये वीडियो अगर आप कंप्लीट देख लेंगे तो इसके बाद आपके इस वैकेंसी के रिगार्डिंग कोई भी डाउट नहीं रहेगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए हम बात करते हैं सीधा नोटिफिकेशन से। जी हाँ, आज ही 29/7/2020 को आपको ONGC ने बहुत ही बड़ी खुशखबरी दी है कि उन्होंने एक वैकेंसी निकाली है, लगभग 4000 के प्लस पोस्ट है। जी हाँ दोस्तों, 4000 के ऊपर कोरोना काल में कोई वैकेंसी आना बहुत बड़ी बात है। उसके बाद अगर बात करें तो क्या है ये पोस्ट, तो ये पोस्ट है अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 के अंडर। जी हाँ, अप्रेंटिसशिप एक्ट जो होता है हमारा, इसके अंदर आपको ट्रेनिंग दी जाती है, लगभग एक साल की ट्रेनिंग होती है, इसके अंदर आपकी ये वैकेंसीज निकाली गई है। अब मैं आपको कुछ बातें बताना चाहता हूँ। जैसे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि कितनी वैकेंसीज है, किस किस सेक्टर में कितनी वैकेंसीज है। सबसे पहले अगर हम बात करें नॉर्थन सेक्टर की, तो देहरादून में लगभग टोटल 180 वैकेंसीज है। <clears throat> ये वैकेंसी जो है ये अलग-अलग पोस्ट के लिए है, जैसे कि अकाउंटेंट हो गया, एचआर हो गया, सेक्रेटरी एंड ITI, ITI हो गया, फिटर हो गया, मैकेनिक डीजल हो गया, कंप्यूटर ऑपरेटर हो गया। इस प्रकार की जो वेरियस वैकेंसीज निकाली गई है अलग-अलग सेक्टर में अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग वैकेंसी है। इनके पोस्ट के मुताबिक या फिर जहाँ इनको हम बोलते हैं ट्रेड, तो इन ट्रेड के अगेंस्ट में इनके अलग-अलग क्वालिफिकेशंस दी हुई है, वो मैं आपको डिटेल में नीचे ज़रूर बता दूंगा। सबसे और दूसरी बात हम करें दिल्ली, जी हाँ दिल्ली जो ONGC है वहाँ पे टोटल आपकी 24 वैकेंसीज आई हुई है। उसके बाद जोधपुर जो रीजन है उस जोधपुर रीजन में टोटल 228 वैकेंसीज आई हुई है। <clears throat> नेक्स्ट अगर हम बात करें मुंबई सेक्टर की, तो मुंबई सेक्टर में भी काफ़ी अच्छी वैकेंसीज है, जो मुंबई से रहने वाले हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। मुंबई जो है उनमें टोटल 478 वैकेंसीज है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लगभग सोलह पोस्ट है अलग-अलग, उनके लिए इन्होंने अलग-अलग वैकेंसीज निकाली गई है। आपको इन ट्रेड के मुताबिक ही आपकी क्वालिफिकेशन अगर आप सेटिस्फाई करते हैं तो इसके लिए आप ज़रूर अप्लाई करें। गोवा रीजन की बात करें तो टोटल 16 पोस्ट है। हजीरा की बात करें तो टोटल यहाँ पे 162 पोस्ट दी हुई है इन्होंने। नेक्स्ट अगर हम बात करें उरान की, तो उरान में आपकी टोटल 108 है। और इस प्रकार टोटल अगर हम देखें मुंबई सेक्टर में तो 764 यानी 764 वैकेंसीज आई हुई है सिर्फ और सिर्फ मुंबई सेक्टर के लिए। जी हाँ, इसके बाद अगर हम बात करें वेस्टर्न की, तो चंबई में आपकी टोटल 132 वैकेंसीज है। वडोदरा की बात करें तो वडोदरा में आपको टोटल एक सौ अड़सठ वैकेंसीज आई हुई है। इसी तरह के अंकलेश्वर की अगर हम बात करें तो अंकलेश्वर में टोटल चार सौ तिरसठ वैकेंसीज यहाँ पे इन्होंने निकाली हुई है। अहमदाबाद की बात करें तो अहमदाबाद में चार सौ पैंसठ वैकेंसीज है टोटल। मेहसाणा की बात करें तो मेहसाणा में टोटल अगर हम देखें तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि टोटल 315 और सब टोटल जो है सारा का सारा आपका वो है 1580 के करीब, मतलब एक कम है लेकिन 1580 के करीब सिर्फ और सिर्फ अहमदाबाद, अंकलेश्वर, वडोदरा के सेक्शन में इतनी सारी बम्पर वैकेंसी कहीं भी आपको देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन ONGC ने ये आपको दी है। इसके बाद अगर हम बात करें ईस्टर्न जोन की तो जोरहाट में आपकी टोटल 156 है, सिलचर में आपकी टोटल 49 वैकेंसीज है, नाजीरा और सिल्वा सिल्वा सागर में अगर हम देखें टोटल तो आपकी यहाँ पे मिलेंगी 511 और टोटल जो ईस्टर्न सेक्टर है उसकी वैकेंसीज है 716। इसी प्रकार अगर हम आगे बढ़े तो साउथ सेक्टर में अगर हम जाते हैं तो चेन्नई में आपको मिलेगी 72, काकीनाडा में आपको टोटल जो मिलेगी वो है 58 वैकेंसीज और राजा मुद्राई जो है वहाँ पे आपको मिलेगी 308 वैकेंसीज। उसकी उसी तरह के अगर हम देखें तो कराईकल में आपकी टोटल वैकेंसी जो निकली हुई है 236 है और साउथ सेक्टर की टोटल वैकेंसी जो है ये है आपकी 674। अब और सेंट्रल जोन की बात करें तो अगरतला जो है वहाँ पे आपकी 163 वैकेंसीज है और कोलकाता में आपकी टोटल 58 है और इस प्रकार सेंट्रल जोन की जो टोटल वैकेंसीज है वो है आपकी 221 वैकेंसीज। जी हाँ, काफ़ी ज़ोरदार और बम्पर मैं तो कहूँगा कि वैकेंसीज जो है वो ONGC ने निकाली है करीब करीब 4000 के ऊपर। आप सभी जो जो कैंडिडेट्स ये वीडियो देख रहे हैं या फिर आप जिन्हें भी शेयर करेंगे वो वीडियो देख रहे हैं, तो अगर आप इस पोस्ट के लिए क्वालिफाई करते हैं, सेटिस्फाई करते हैं, आप क्राइटेरिया जो फील करते हैं तो आप ज़रूर इस फॉर्म के लिए अप्लाई करें। सबसे पहले सेकंड जो इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो है एज। जी हाँ, यहाँ पे एज क्राइटेरिया रखा गया है। मिनिमम जो है 18 ईयर्स का होना ज़रूरी है और 24 साल तक यानी 24 ईयर्स तक आप एलिजिबल हो। जो आपकी डेट है वो है आपकी, मतलब जो आपकी <clears throat> cut off date है वो है आपकी 17/8/2020। इस डेट के ऊपर आपकी जो एज क्वालिफिकेशन है वो कंप्लीट होनी चाहिए। यहाँ पे इन्होंने एज रिलैक्सेशन भी दिया हुआ है अपर एज में एस सी एस टी के लिए 5 साल का दिया हुआ है, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 साल का दिया हुआ है। उसी प्रकार candidate belong to PWD, जहाँ पीडब्ल्यूडी के लिए खास करके इन्होंने 10 साल का एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है। अब जो काफ़ी इम्पोर्टेंट या फिर जिसको हम बोलेंगे काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ है वो है कि क्वालिफिकेशन। जी हाँ, मैंने आपको पहले बताया था कि हर एक जोन में अलग-अलग ट्रेड के लिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन है। <clears throat> तो हम उसी की अगर हम चर्चा करें डिटेल में तो अकाउंटेंट जो पोस्ट है उसके रिगार्ड अगर आप अकाउंटेंट में फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपके पास कॉमर्स से ग्रेजुएशन होनी चाहिए। अगर आप कॉमर्स से ग्रेजुएट है तो आप अकाउंटेंट के लिए अप्लाई करें। असिस्टेंट ह्यूमन रिसोर्स की बात करें तो आपको बीए, BBA से आपको पास डिग्री होनी चाहिए। अगर आप सेक्रेटरी असिस्टेंट की बात करते तो ITI होनी चाहिए। कंप्यूटर ऑपरेटर की बात करें तो ITI होना चाहिए। ड्राफ्टमैन की बात करें तो उसमें भी आपका ITI होना चाहिए। इलेक्ट्रिशियन की बात करें तो ITI होना चाहिए विथ रिस्पेक्टेड ट्रेड। जी हाँ, जैसे कि अगर मैं बोलूँ यहाँ पे फिटर है तो फिटर में ही आपका ITI होना चाहिए। अगर आपकी पोस्ट है मैकेनिस्ट तो आपका ITI भी मैकेनिस्ट में होना चाहिए। इस प्रकार आपको ये देखना है और अगर आप इसको अच्छे से देख लेंगे तो मैं एक बार आपको, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इस प्रकार। हाँ, उम्मीद करता हूँ आपने स्क्रीनशॉट ले, ले लिया होगा। अब अगर हम बात करें तो यहाँ पे जी हाँ, ये आपको स्टाइपेंड भी दिया जाएगा और जो स्टाइपेंड होगा वो आपका होगा लगभग, मतलब कि पहले तो बात कर लेते हैं जी हाँ, अप्रेंटिसशिप एक्ट 1961 के हिसाब से ही आपको वो पे करेंगे। ये अलग-अलग लोकेशंस के हिसाब से अलग-अलग होता है। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमारे कुछ स्टूडेंट है जो प्रीवियस जब आई थी ये वैकेंसी उन्होंने अप्लाई किया था, हमने उसको बहुत ही अच्छा गाइड भी किया था। तो उन्होंने, उनका ही फीडबैक है कि अलग-अलग लोकेशन के हिसाब से अलग-अलग सैलरीज वो उनको प्रोवाइड कराते हैं। एक एवरेज देखें तो 10 से लेके 15,000 तक की सैलरीज आपको प्रोवाइड करवाते हैं। जी हाँ। उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है कि किस प्रकार होगा, क्या कोई एग्जाम होने वाला है या फिर डायरेक्ट सिलेक्शन है। तो जी हाँ, ये डायरेक्ट सिलेक्शन है, ये डायरेक्ट आपका सिलेक्शन का लेंगे और किस प्रकार होगा तो मेरिट बेस के ऊपर आपका डायरेक्ट सिलेक्शन होने वाला है। जी हाँ, मेरिट के ऊपर, यानी कि आप जो फॉर्म फिल करेंगे उसमें आपको जो भी ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखी है उन्होंने उस हिसाब के जो भी आपके मार्क्स है, डिग्री है तो डिग्री, डिग्री में जो आपके ओवरऑल मार्क्स है, ITI है तो ITI में जो आपके मार्क्स है उसी के अकॉर्डिंग कैटेगरी वाइज ये आपकी मेरिट निकालेंगे और उस मेरिट के हिसाब से ही आपको यहाँ पे सिलेक्शन दिया जाएगा। कोई भी रिटर्न एग्जाम नहीं है या फिर कोई भी इंटरव्यू भी नहीं होने वाला है। अब जो काफ़ी इंपॉर्टेंट या फिर इनका जो एप्लीकेशन फॉर्म आप कैसे फिल करेंगे, ये जो तरीका है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का, ये काफ़ी थोड़ा सा लोगों को कंफ्यूज भी करता है और थोड़ा उनको समझ में नहीं आता है, लेकिन काफ़ी ईजी सा है, कोई इसमें ज़्यादा हेडेक नहीं है। सबसे पहले जो आपको एक काम करना है, वो फर्स्ट स्टेप जो आपको ये करनी है कि डब्ल्यू डब्ल्यू या फिर एच टी टी पी जो है apprenticeship in apprenticeship in India dot O R G पे जाके आपको आपका रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। जी हाँ, इस पे आप जाके सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करवाए। सेकंड थिंग जो ये है कि इस पोर्टल पे जाना है आपको और वहाँ से भी आपको एक रजिस्टर करेंगे तब आपको एक रजिस्टर नंबर दिया जाएगा। उस रजिस्टर के नंबर के हिसाब से ही आपको ONGC में फॉर्म फिल करने के लिए अलाउ किया जाएगा। अब जब जो आपको रजिस्ट्रेशन मिलेगा, नंबर जो सेकंड स्टेप में मिलेगा, वो आपको इस वेबसाइट पे जाके जब आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और उसके बाद आपको फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है फॉर्म फिलिंग में या फिर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि हम किस प्रकार फॉर्म करें, सर आपने तो बता दिया स्टेप वन स्टेप टू, लेकिन हमें नहीं समझ में आ रहा है, हम नहीं समझ पा रहे हैं, तो आप नीचे दिए हुए कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर दीजिएगा कि सर मुझे समझ में नहीं आ रहा है, हम आपको पर्सनली कांटेक्ट करेंगे और आपकी जो भी दिक्कत होगी हम सॉल्व करेंगे। क्योंकि हमने पहले भी फॉर्म भर रखा है हम और हमारे कुछ स्टूडेंट के लास्ट ईयर भी क्यूरीज आई थी, हमने अच्छे से सॉल्व करवाई थी और उन्होंने उनका फॉर्म सक्सेसफुल हुआ था और आज शायद वो कंप्लीट करके अच्छी पोजीशन पर भी है। सो इस प्रकार से आप अप्लाई कर सकते हैं। ज्वाइनिंग उसके बाद वेरिफिकेशन होगा। एक बार फिर से अगर आप, मैं याद दिला देता हूँ डेट की, इंपॉर्टेंट डेट की, ये ऑनलाइन ओपनिंग जो होने ऑनलाइन ओपनिंग जो होने वाली है आपकी पोर्टल की, वो है आपकी आज से ही होने वाली है। ये आपकी सत्रह अगस्त तक चलने वाली है। रिजल्ट और सिलेक्शन जो है वो 24 अगस्त यानी कि लगभग नेक्स्ट मंथ में ही आपका सिलेक्शन कंप्लीट हो जाएगा अगर आप इस फॉर्म को फिल करेंगे और अच्छे अच्छे से अगर आपका मार्क्स है, मेरिट है, आपका नाम आ गया, सेलेक्ट हो गए, तो आपको 24 तारीख से ही ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। ये काफ़ी फास्ट और इस कोरोना के समय आने वाली काफ़ी बम्पर वैकेंसी। इसी प्रकार आपका सब मैंने आपको बता दिया। कोई भी आपको क्यूरीज हो तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में दे, दे दीजिएगा, हम उस क्यूरी का ज़रूर जवाब देंगे। सो फ्रेंड्स, यही थी आज की महत्व अच्छी और एक बम्पर वैकेंसी जो ONGC ने निकाली है उसके बारे में डिटेल एक्सप्लेनेशन। कोई भी अगर आपको डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you, best of luck.